नमस्कार, मैं हूं Deepti Sharma और आप सभी का स्वागत करती हूं NEWS 18 के हमारे खास कार्यक्रम bhagyam में। और bhagyam के इस सेगमेंट में जहां पर आप और हम टैरेट और ऑरेकल के जरिए हर रोज जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और डिवाइन गाइडेंस लेकर हम इसे और भी बेहतरीन कैसे बना सकते हैं। और इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग आपके लिए है आपको बताती हूँ कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है ट्वेल्व यानी कि बारह, तो एक और दो को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा तीन, तो तीन है आपका मूलांक। और आज की जो तारीख है वो भी है तीन नवंबर 2022। नंबर जो तीन होता है उसके स्वामी होते हैं गुरु, और गुरु बहुत ही अच्छे मार्गदर्शक होते हैं और बहुत ही क्रिएटिव होते हैं। मूलांक तीन के जो जातक होते हैं बहुत ही क्रिएटिव होते हैं। तो हमारे आज गुरु का जो प्रभाव है वो एक से लेकर नौ मूलांक के जातकों पर कैसा पड़ने वाला है आइए जानते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हर रोज़ की तरह बताना चाहूँगी दोस्तों कि जो हम ये रीडिंग करते हैं ये एक जनरल prediction होती है। अगर आप में से किसी को भी लगता है कि आपकी जो रीडिंग है थोड़ी सी भी नेगेटिव आई है तो अपने मनोबल को डाउन ना करें, क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि रीडिंग्स के बीच में हम आपको बता देते हैं कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, वो भी एकदम आसान और सरल शब्दों में, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। केवल अपने भीतर थोड़ा सा परिवर्तन करके हम आज के दिन को एक खूबसूरत दिन में तब्दील कर सकते हैं। मूलांक एक के लिए क्या बता रही हैं माँ भगवती की ऊर्जा आज यानी कि तीन नवंबर 2022 के लिए, और हमें गाइड किया जा रहा है इंडिपेंडेंट का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको किसी भी प्रकार की पार्टनरशिप में नहीं पड़ना है। आज के दिन जो भी कोई काम आप स्वतंत्र भाव में करेंगे, स्वतंत्र विचारधारा में करेंगे, आप उसमें डेफिनेटली सक्सेस होने वाले हैं। साथ ही साथ ये भी आ रहा है कि आपके अंदर बहुत अच्छी लीडरशिप की क्वालिटी है। अगर आप जो है ऐसा कोई भी काम करते हैं जहां पर आप अपने अंडर में बहुत सारे लोगों को काम करा रहे हैं या इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, फिर चाहे वो आपके पारिवारिक क्षेत्र में हो या फिर आपके वो व्यापार के या फिर नौकरी के क्षेत्र में हो, कहीं ना कहीं आपको ऐसे लोग जो कि अपने आप को एज अ लीडर या घर के मुखिया हैं, तो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही आज अच्छा दिन है, क्योंकि लोग आपसे इंस्पायर होंगे, आपसे इंस्पायर होके बहुत ही अच्छा काम वो करने वाले हैं, आपके अनुसार चलने वाले हैं। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो लोग जो हैं आज आपसे इंस्पायर होंगे, आज आपसे अट्रैक्ट होंगे और आपके अनुसार ही आगे चल के कार्य करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा, माँ भगवती की ऊर्जा आज यानी कि तीन नवंबर 2022 के लिए।
और मूलांक दो के लिए हमें गाइड किया जा रहा है बी स्ट्रॉन्ग। आपसे कहा जा रहा है कि आज कोई भी ऐसी परिस्थिति आपके सम्मुख आ सकती है जो कहीं ना कहीं आपको बेचैन कर सकती है या थोड़ा सा आपके सोचने विचारने में कहीं ना कहीं आप डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो ऐसी जो भी कोई परिस्थिति आए, आपको क्या करना है, उससे आप कैसे ओवरकम कर सकते हैं, मजबूत रह के, स्ट्रांग रह के। आज आपको क्या करना है, अपने आप को भीतर से बहुत मजबूत रखना है सो that कि आप किसी भी प्रकार के चैलेंज को अच्छे से पार कर सकें। कहीं ना कहीं आज जो है कार्य की भी अधिकता हो सकती है और आलोचक जो हैं कहीं ना कहीं आपको दबाने का प्रयास कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, केवल मजबूती से काम लेना है और आपके जो भाव हैं या आपके जो विचार हैं उन पर आपको अडिग रहना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा आज, यानी कि 3 नवंबर 2022 के लिए। आज की तारीख जो है वो भी है तीन और मूलांक तीन के लिए माँ भगवती से हम जान रहे हैं सॉसरस का कार्ड है। कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी जो मैनिफेस्टेशन की जो एनर्जी है वो बहुत हाई है। मतलब कि जो भी आप चाहते हैं जीवन में हासिल करना, आज आप उसी के बारे में सोचें। आप डेफिनेटली जो सोचते हैं हम जिस चीज़ को, हम उसी को अपनी रियलिटी बनाते हैं। तो आज वही होने जा रहा है आपकी लाइफ में। आज जो भी कुछ आप सोचेंगे, आपके जो थॉट प्रोसेस होंगे, आप उन्हें क्रिएट करेंगे। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप क्या सोचते हैं। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा माँ भगवती की ऊर्जा आज, यानी कि 3 नवंबर 2022 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें गाइड किया जा रहा है गो आउटसाइड। आपसे कहा जा रहा है कि अपनी विचारधाराओं में थोड़ा परिवर्तन लाने की जरूरत है, अपनी बाउंड्रीज से बाहर निकलने की जरूरत है, अपने चारों तरफ नो, नहीं, मे बी, मैं नहीं कर सकती या मैं नहीं कर सकता, इस तरह के क्वेश्चन मार्क्स, इस तरह के थॉट प्रोसेस को बिल्कुल निकाल दीजिए, क्योंकि आपको आज अपनी बाउंड्री से बाहर निकलना ही होगा। अब ये बाउंड्रीज मानसिक तौर पे भी हो सकती हैं और ये फिजिकल वर्ल्ड की बाउंड्रीज भी हो सकती हैं। तो यू हैव टू फोकस कहाँ पर, अपनी ग्रोथ पर। और ग्रोथ पे देखने के लिए आपको आज के दिन हर प्रकार की सीमाओं को लांघना होगा। सीमाओं को लांघना मतलब क्या होता है ना कि हम अपने, हमारी अपनी ही विचारधारा, हमारी अपनी ही साइकोलॉजी कई बार हमारी आगे की बाधा में, आगे की जो है ग्रोथ में बाधा, बाधक होती है। तो आज वही दिन है, अपनी ग्रोथ में जितनी भी बाधाएं आ रही हैं आज आपको उसको ओवरकम करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए क्या बता रही हैं माँ भगवती की ऊर्जा आज, यानी कि 3 नवंबर 2022 के लिए।
मूलांक पांच के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, ब्लॉसमिंग का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों में आपके अंदर एक बहुत ही पॉजिटिव चेंज आया है, ठीक है, और ये जो चेंज है ये आने वाले समय में और अधिक स्वरूप में आपको नजर आएगा, क्योंकि जो भी हम जब भी लाइफ में कोई परिवर्तन होता है तो वो सडन नहीं होता, बहुत रेयर केसेस में सडन होता है, अदरवाइज एक प्रोसेस है, हर चीज़ का एक तरीका है, प्रकृति का तरीका है किसी भी कार्य को करने का, तो वो प्रोसेस आपका जो है वो स्टार्ट हो गया है। तो आपको क्या करना है, बिकॉज अभी ये प्रोसेस जस्ट स्टार्ट हुआ है तो आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है। किसी भी नए इन्वेस्टमेंट में आपको हाथ डालने से पहले थोड़ा सा पेशेंस से काम लेना होगा। कोई भी ऐसा कार्य ना करें जहां पर आपकी चीज़ें और उलझ जाएं। अभी कोई भी आपको नई जगह इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, आपको कहीं भी नई जगह आपको तुरंत तुरंत में शिफ्ट नहीं होना है, बल्कि जो भी परिवर्तन दिखाई दे रहे हैं वो आने वाले कुछ समय में फ्रंट में आएंगे, आने वाले कुछ समय में आपके समक्ष प्रकट होंगे। तब तक केवल पेशेंस से आपको काम लेना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जाएं आज यानी कि 3 नवंबर 2022 के लिए, और मां भगवती की ऊर्जा मूलांक 6 के लिए हमें गाइड कर रही हैं। हाई प्रीस्टेस का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है कि आज आपके जीवन में एक मदर एनर्जी आपकी हेल्प करने वाली है। अभी जो मदर एनर्जी, कोई फीमेल जो है आपको सपोर्ट करेंगी, वो कहीं ना कहीं आपकी वाइफ हो सकती हैं, आपकी मदर हो सकती हैं, आपकी बहन हो सकती हैं, तो वो आज आपको फुल ऑन सपोर्ट करने वाली हैं आपके लाइफ पर्पस को अचीव करने में। किसी प्रकार की बाधा रुकावट में वो आपको फुल ऑन सपोर्ट करेंगी। साथ ही साथ वो जातक जो कहीं ना कहीं माँ भगवती के उपासक हैं, तो डिवाइन मदर एनर्जी, जो नेचर की जो एनर्जी है, माँ भगवती की जो ऊर्जा है, वो आज आपको पूरी पूरी अपनी ब्लेसिंग्स दे रही है। आज आपके ऊपर अपना आशीर्वाद वो बनाए हुए हैं। आपको क्या करना है, आपको माँ को आज एक लाल रंग का पुष्प जो है वो भेंट करना है। गुलाब का मिल जाए तो ठीक है, अदरवाइज अगर गुड़हल का मिलता है तो सर्वोत्तम रहने वाला है। आज आपको माँ को जो है वो समर्पित करना है और साथ ही साथ कपूर भी माँ को आज आपको देना है, चढ़ाना है। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा आज यानी कि 3 नवंबर 2022 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें गाइड किया जा रहा है लीप ऑफ फेथ का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है कि आज आपको फुल ऑन सरेंडर करना होगा परमात्मा को, क्योंकि परिस्थितियां आपको है अभी आपको अपने प्रतिकूल लग रही हैं, आपको कोई भी चीज़ अपने फेवर में होती नजर नहीं आ रही है। आपको क्या करना होगा, आपको ना गहरी सांस लेनी है और सब कुछ जो है परमात्मा को समर्पित कर देना है। आज आपको कंप्लीटली डिवाइन को अपना सब कुछ सरेंडर करना है और सही समय का इंतजार करना है कार्य के होने में। और इसके लिए आपको, चूंकि लीप ऑफ फेथ का कार्ड आया है, एक रिस्क फैक्टर भी आपकी लाइफ में आया है, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं चूंकि आपको आगे का कोई मार्ग नजर नहीं आ रहा है कि आप, आपको क्या कदम उठाना है, किस डायरेक्शन में जाना है, आप समझ नहीं पा रहे हैं। कोई बात नहीं, जस्ट हैव फेथ, थोड़ा पेशेंस रखें और डिवाइन को सरेंडर कर दें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए कैसा गुजरेगा हमारा आज का दिन, यानी कि 3 नवंबर 2022। मूलांक आठ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है पास्ट लाइफ का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है कि आज आपके जीवन में ऐसे किसी व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है जो कि पूर्व जन्म से आपके संबंध रखते हैं। तो कहीं ना कहीं आज आपकी ज़िंदगी में जो भी कुछ घटना घटित होगी, फिर वो चाहे एक सकारात्मक रूप में होगी या वो आपके लिए नकारात्मक होगी, आपके पास उसे एक्सेप्ट करने के अलावा आज और, और कोई चारा नहीं है। बिकॉज ये जो आपके साथ आज जो भी कुछ घटित होगा, ये आपके कर्म बंधन जो है वो पूर्ण होंगे, वो आपके कर्मा के अनुसार ही घटित आज के दिन विशेष ऐसा कुछ होने वाला है जो कि आपके लिए बेनिफिशियल भी हो सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं मिश्रित भी फल आपको दे सकता है, क्योंकि आज जो भी कोई व्यक्ति मिलेगा या जो भी कोई घटनाक्रम है वो आपके पास्ट लाइफ से कनेक्ट होता है। ठीक है, आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा आज, यानी कि 3 नवंबर 2022 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है इनफाइनाइट सप्लाई। आपसे कहा जा रहा है कि फाइनेंशियली किसी भी प्रकार की इनसिक्योरिटी आपको नहीं रखनी है। किसी प्रकार का अगर भय आपको है, आपके व्यापार में अगर किसी प्रकार की मंदी है या आप सेटिस्फाई नहीं हो पा रहे हैं अपनी लाइफ में फाइनेंशियल इश्यूज को लेकर, तो आपसे कहा जा रहा है चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। डिवाइन आपकी टेक केयर कर रहे हैं और आपकी जो फाइनेंशियल जो आपकी नीड्स हैं वो जल्दी ही पूरी होंगी। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। अगर आपको किसी भी प्रकार की क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।